Hey guys, Jai Jagannath and welcome back to my channel. Hope you all are doing well. तो आज मैं आप लोग को लेके चलने वाली हूँ अम्बागांज गुंडीचा मंदिर, जहाँ पे Sector 3 का रथ आके रुका हुआ है। तो फिर चलिए जल्दी से वहाँ चलते हैं और जगन्नाथ जी का दर्शन करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आके पहुँच गई हूँ अम्बागांज के छक में और ये रहा गुंडीचा मंदिर। तो फिर चलिए जल्दी से चलते हैं। और ये रहा मंदिर का एंट्रेंस गेट। और मंदिर में ये जितना कुछ भी अरेंजमेंट हुआ है ना, सब हाईटेक हॉस्पिटल के तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया है। तो फिर चलिए जल्दी से अंदर चलते हैं। तो जैसे ही आप लोग मंदिर के अंदर एंट्री करेंगे, ठीक लेफ्ट साइड में आपको एक छोटा सा कैंप टाइप दिखाई देगा जो कि हाईटेक तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया है। और यहाँ पे ना आपको अगर हार्ट रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो फिर यहाँ पे आप लोग दिखा सकते हैं। और उसके राइट साइड में आपको यहाँ पे और एक स्टेज दिखाई देगा भजन संध्या करके। यहाँ पे 7 ऑनवर्ड्स आप लोग का भजन संध्या स्टार्ट होगा। और ये रहा गुंडीचा मंदिर का एंट्रेंस। तो हम लोग इवनिंग के टाइम में आए हैं, तो अभी जस्ट जगन्नाथ जी का संध्या आरती ख़त्म हुआ है। तो फिर चलिए सबसे पहले हम लोग आरती ले लेते हैं, उसके बाद मंदिर के अंदर जाएंगे। जो गुंडीचा मंदिर का जो एंट्रेंस है ना, उसके ठीक सामने यहाँ पे 3 ठो बड़ा बड़ा ऐसा स्टैंड है जहाँ पे आप लोग दिया और अगरबत्ती जला सकते हैं। मंदिर के अंदर ये सब लेके जाना अलाउड नहीं है। अगर आप लोग लेके जाते हैं तो यहाँ पे आप लोग जला के अंदर जा सकते हैं। तो फिर चलिए जल्दी से चप्पल को शू स्टैंड में रखते हैं और उसके बाद हम लोग मंदिर के अंदर चलेंगे। जहाँ पे भजन संध्या का स्टेज में दिखाई थी, उसके ठीक ऑपोजिट साइड में यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे दुकान हैं जहाँ पे फ्रूट्स और फ्लावर्स साथ ही साथ दिया वगैरह भी सेल हो रहा है। अगर आप लोग को लेके अंदर जाना है तो फिर आप यहाँ से प्रसाद वगैरह लेके अंदर जा सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे पूरी स्पेशल खोजा गौजा ये सब भी यहाँ पे सेल हो रहा है। अगर आप लोग को लेना है तो आप लोग यहाँ से ले सकते हैं। मंदिर के अंदर जाने से पहले सबसे पहले पैर धो लेंगे यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे हम लोग लाइन लगा के अंदर जाएंगे जगन्नाथ जी का दर्शन करने के लिए। तो मंदिर के अंदर बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, इसीलिए मैं पूरा कैप्चर नहीं कर पाई, बस थोड़ा सा ही क्लिप में कैप्चर कर पाई हूँ। तो जैसे ही आप लोग मंदिर से बाहर आएंगे, यहाँ पे आप लोग को एक खाने पीने का दुकान दिखाई देगा, पूरी प्रसिद्ध बोल के। यहाँ पे ना Rath Yatra के लिए बहुत सारे स्पेशल मिठाई के डिशेस यहाँ पे अवेलेबल है। तो फिर चलिए जल्दी से चेक कर लेते हैं यहाँ पे क्या क्या अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा काकरा, मालपुआ, रसमलाई, राबड़ी, खीरी, रसाबड़ी, पूरी डालमा, बहुत सारे यहाँ पे आइटम्स अवेलेबल है।
अगर आप लोग को खाना है तो यहाँ पे आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। और यहाँ पे ना जो भी सब मिल रहा है बहुत ही ज़्यादा फ्रेश है और इसका क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है, तो फिर आप ज़रूर यहाँ पे एक बार ट्राई कीजिएगा। इसके बाद जैसे ही आप लोग मंदिर से पूरा बाहर आ जाएंगे, यहाँ पे बाहर में भी बहुत सारा छोटा छोटा स्टॉल्स है जहाँ पे बच्चों के लिए खिलौना वगैरह मिल रहा है, पॉपकॉर्न्स मिल रहा है, यहाँ पे नारियल भी सेल हो रहा है। और नारियल के ठीक पीछे यहाँ पे आपको और एक फूल का भी दुकान मिल जाएगा। और रास्ते के ठीक उस साइड में यहाँ पे तीनों रथ खड़े हैं, तो फिर चलिए चलते हैं, रथ का दर्शन कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये जगन्नाथ जी का बड़ा भाई का रथ है जो ग्रीन और रेड कलर का होता है और रथ का नाम है ताड़ध्वज। और ये है जगन्नाथ जी का बहन यानी कि माँ सुभद्रा का रथ और इसका कलर है रेड और ब्लैक और ये रथ का नाम है दर्पदलन। और लास्ट में आता है जगन्नाथ जी का रथ जो कि येलो और रेड कलर का होता है और ये रथ का नाम होता है नंदी घोषो। तो सबसे ज़्यादा व्हील्स आता है जगन्नाथ जी का रथ में यानी कि 16 ठो। उसके बाद आता है बलभद्र जी का जो कि 14 होता है और लास्ट में आता है माँ सुभद्रा का जो कि 12 होता है। तो यहाँ पे मंदिर के ऑपोजिट साइड वाले रोड में भी आप लोग को बहुत सारा छोटा छोटा स्टॉल्स दिखाई देगा। यहाँ पे भी बहुत सारे सामान सेल हो रहा है और खाने पीने का भी स्टॉल्स यहाँ पे भी है। आप लोग चाहे तो यहाँ पे भी कुछ ट्राई कर सकते हैं। So hope you all like this video. Do like, share, comment and subscribe to my channel and don't forget to click on the bell icon to get further notification. Thank you for watching. Bye bye. Have a great day.